दोस्तो आज आपको ये वीडियो का अंदर एक पुरा अलाग तरीका से एक अलाग से इन्फोर्मेशन सेर करनगा जो दोस्तो TDS 6107 जो IC बेसबोट का अंदर रहता है आप पर फूराशन आरा है और आपका मुण में लाग रहा है कि इसका पूराशन आ है कि में आएंदर कांदा फ्रॉसरिस एक बार फूर वाच किजे आपका मून में जो क्लूशन है इत्वाथ प्रॉर कार सकते हैं कि दोस्तो यह IC का डाटा सीट, TDA 6107 JV जो IC है, इसका डाटा सीट है, तो दोस्तो गोगल का अंदर हर जगा पर सही इंफर्मेसन नहीं दिखा जथा है, इसलिए मैं यह वीडियो का अंदर आपको सही इंफर्मेसन देने के लिए कोशिश करूँगा, यह वीडियो सुरू से हेलो दोस्तो, आज आपको रिपेर करके देखाँगा, यह जो LG का चासिस है, तो दोस्तो यह मेरा पास लेक है, एक टेगनिशन, तो एक भीवार्स जो यह PCV को लेक है, यह चासिस नमबर आपको अगबर देखाना चाहता हूँ, यह स्टिकर नीचे यह चासिस नमबर लेका है, देखें, CP79B, ठीक है, CP79B, यह चासिस नमबर है, और यह चासिस का अंदर वो जो काम किया, एक्चली यह बेसबोट का अंदर काम किया, अब देख सकते हैं, इसका बेसबोट वो अलग सा लगा है, यह बेसबोट लगा है, और यह आईसी बेसबोट लगा है, और इसका जो वायट देखिए इसी तरह सुल्डरिंग किया ठीक है और वह बात है कि यह पिस्टिवी का अंदर कालर प्रब्लम है तो मैं सप्लाई देखे टेस्ट कर रहा हूँ अब देख सकतो इसका अंदर पिक्चर का अंदर कालर प्रब्लम है ग्रीन कालर ज्यादा लकड़ा है तो अच्छा करके दिखने का बाद पता चलेगा कि दोस्तो यह रेट कलर मिसिंग है ठीक है ग्रीन और ब्लू इसका अंदर है और रेट कलर मिसिंग है और नीचे इसका खोना रेट कलर दिखा जाता है बाद दोस्ति यह कालर पैंश है कि यह पिक्चर का कलर नहीं है ठीक है यह मैं थोड़ा सा अब बोल्डे स्टिक करके देखूंगा आपको कि मिन IC से जो RGB कलर निकलता है यहापर कितना फोल मिल रहा है देखिए यह IC का अंदर जो यहाँ से तीनो डायट देखा जाता है यह जो डायट है इसका अंदर देखिए 3.1 वोल्ड है और यहापर जो 2.7 वोल्ड है और यहापर दुस्तो 2.7 वोल्ड है मुलब यह तीनो पिन से RGB कलर निकल रहा है ठीक है और कुछ देखने का जुरूरत नहीं है तो डायरेक्ट्र लिए मैं बेजबुट का अंदर लेकर चलता हूँ इसका अंदर जो सप्लाई भोल्ड आ रहा है 184 वोल्ड आ रहा है ठीक है और यह जो कलर प्रब्लम है बेजबुट का अंदर जो भोल्डेज अभी 100 होड़ा है एक पिं का अन्दर 148 का असपास 48 का सो होड़ा है और यह दो फिलामेन का और इसका अन्दर 110 जार इस तरा भोल्टेज़ सो होड़ा है तो यह भोल्टेज़ दिखने का बद पता नहीं कर सकता तो तो क्या दिखना पड़ेगा इसका आपकर करने का बाद मैं देखूंगा कि यह जो वाइरिंग है ठीक है इसका जो RGB सिगिनल को जिस पिन पॉर में वो कनेक्शन किया वो लाइन को अच्छा करके देखना पड़ेगा ठीक है उसका पहले यह IC का RGB पीन जो सिगिनल पीन वो कुन है वो आपको आइडेंटीफाइlim करना पड़ेगा उसका बाद यह जो तीनो डाइड है यह तीनो डायाड का अंदर कुन सा RGB सिगिनल आउटपुट होता है जो दोस्तों यह जो तिनो डियोड है, यह तिनो लाइन है और यह तिनो रेजिस्टएंस है यह तिनो रेजिस्टेंस से यह IC का पास आता है IC का यह PIN का आंदर भी RGB लिखा हो सकता है RGB लिखा देखेगा तो अब RGB बीट पिन को अईडन्टीफाय कर सकता है नहीं तो आपको यह IC नमबर देखके Google का अंदर इसका डाटा सीट आपको निकलना पड़ेगा ठीक है चलिए मैं अच्छा देखने का बाद आपको बात आता हूँ तो दोस्तो यह LG चैसिस का अंदर जो मेन प्रोसेसर IC यह प्रोसेसर IC का नमबर आप देख सकते हो TDO 12135 PS by N3 by 3 by MB5 तो यह IC का जो RGB pin है वो आपको first confirm करना चाहिए कि कुन सा red, green और blue signal output का है तो आपको यह वीडियो का अंदर देखाऊंगा तो चलिए PCB का मैं उल्टा करने का बाद मैं आपको पूरा details देखाऊंगा कि दोस्तो और यह जो base boot है यह base boot का अंदर जो IC है चलिए मैं यह IC भी नंबर आपको दिखाना चाहता हूँ तो दोस्तों यह बहुत important है कि दिखी यह जो IC है TDA 6107JF तो यह IC का जो RGB signal input का pin है यह आपको confirm करना चाहिए तो दोस्तों यह side से यह 1 number pin और उसका नीचे 2 number pin और दोस्तों यह 3 number pin है तो यह 3 pin का अंदर signal input होता है और इसका यह last 3 pin से जो RGB amplify signal base board का अंदर जाता है ठीक है और middle में एक supply pin होता है एक IK pin और दोस्ते एक GND ground pin होता है ठीक है तो इसी तरह ultra करने का बाद आप देखिए कि दोस्तों यह जो base board है इसका देखी यह 1 number pin यह 2 number pin यह 3 number pin तो यह 1 number pin का साथ यह जो connected रहता है यह से यह तक एक resistance है यह एक signal है और यह एक number होगी है और यह 2 number pin का साथ यह से यह तक resistance है और यह फुर एक wire connection है और दोस्तों दो नामबर का बाद यह 3 number pin का साथ यह जो pin है यह pin का से connection है तो यह तीनों wire ultra connection था मलब RGB signal pin तीनों RGB input pin का साथ match होना चाहिए यह match जब नहीं होगा तो discolor problem आएगा ठीक है यह मैं साही से connection किया कौन pin का साथ कौन pin connection रहता है चले मैं आपको practically करके देखांगा और बाद में इसका जो data sheet इसका अंदर कौन सा RGB signal pin है वो मैं details आपको देखांगा तो दोस्तों मैं आपको इसी टाइम बाताना चात्तों कि आप google का अंदर चेक करके देखेगा तो अलाग अलाग drawing का उपार यह जो pin यह जो RGB कौन सा pin यह clear देखने को नहीं मिलेगा और कूछ मैं data sheet का अंदर देखा कि वो गलत आपको information देदिया ठीक है मैं आपको यह वीडियो का अंदर साही information का साथ साही color लेके देखांगा ठीक है तो चलिए मैं कैमरा को थोड़ा set कर लेता हूं set करने का बाद आपको details में देखाता हूं देखिए दोस्तो यह जो IC है यह IC number भी आपको देखाया और इसका साथ इसका जो यह तीनो pin है जिस pin का अंदर तीनो dart रहता है ठीक है यह दोस्तो एक दो तीन pin है और यह बीज में एक resistance होता सकता है jumper भी हो सकता है और यह जो left side ठीक है यह left side का जो dart है यह left side से जो line जाड़ा है यह दोस्तो red signal output का मैं यह पर red लिख दिया ठीक है उसका बाद जो pin है वो green signal output का मैं g लिख दिया और उसका बाद दोस्तो जो pin है वो b signal output का ठीक है तो यह IC pin तो मैं आपको बाता दिया सबसे important जो है यह baseboard है ठीक है यह IC का baseboard का अंदर एक number pin का सब कुन से मैं connection किया चलिए मैं यह R signal तो दोस्तो सब का अंदर काम काने का सुमाय video बनाने भी टाप हो जाता है क्योंकि कभी कभी customer भी आ जाता है इसलिए video को मैं stop कर दिया तो दोस्तो चलिए मैं दोबरा clear करके देखाता हूं देखिए यह IC का यह नीचे वाला pin है दोस्तो यह एक number pin और एक number pin का साथ यहां तक एक resistance है जिसका value 40 जिसका value दोस्तो 46 ohms है ठीक है तो यहां से एक number pin से जो connection मैं किया आपको मैं दिखाता हूं यह देखिए यह एक number pin दोस्तो यह जो IC का देखिए IC pin से connection नहीं मिलता है क्योंकि बिज में यहां पर एक resistance भी है ठीक है देखिए पर एक resistance भी है तो दोस्तों यह जो pin है यह IC का left side का जो color pin है यह red color का है ठीक है IC का left side का जो pin है red color का है ठीक है यह red color pin कुन सा है यह IC का एक number pin red signal input होता है ठीक है उसका बाद चली यह दो number pin है है यह पर तो यह जो middle pin है यह middle pin का साथ कौन सा pin connection है यह middle pin का साथ यह RGB color का यह middle pin का साथ connection है मतलब यह तीनों डाट जो है इसका middle pin का साथ connection है तो यह middle pin का color क्या है green color का ठीक है दोस्तों यह पर मैं green color लिखकर रख्था हूं तो इसका दो number pin दोस्तों base IC का दो number pin green signal input होगा ठीक है और उसका बाद दोस्तों यह जो तीन number pin है तीन number pin का साथ बीज में यह से यह तक रेजिस्टेंस है जिसका फैलो 46 ohms है ठीक है यह जो line है यह line का साथ कौन सा pin connection है यह पर left side middle और right side right side का अंदर जो generator है इसका जो output कौन सा color है तो दोस्तों यह blue color का मैं B लिखके राखा हूं तो यह blue color output का ठीक है दोस्तों blue color output का यह IC से जो blue color output होगा यह दोस्तों base IC का तीन number pin का अंदर आता है तो आपको यह data आपको note करके राखना पड़ेगा बहुत important है Google का अंदर इसका जो data आपको देखने को मिलेगा वो wrong मिलेगा ठीक है कुछ मैं data sheet का अंदर देखा वो wrong मिलेगा और बहुत data sheet का अंदर इसका RGB pin लिखा नहीं रहता है clear हो गया तो चलिए यह मैं baseboard picture tube का अंदर सही connection करने का बाद सही connection मैं कर दिया और picture tube का अंदर लगाने का बाद आपको मैं live ही देखांगा कि इसका picture problem self होता है की नहीं ठीक है चलिए PCV को मैं set कर दिया सेट करने का बाद चलिए मैं supply देता हूं supply मैं series line से ही दे दिया और दिखना पड़ेगा कि इसका filament जल रहा है की नहीं दोस्तों दिखें फिलमेन जल रहा है और audio video connection मैं पहले सही करके रखा हूं और screen का अंदर दिखें दिखें दोस्तों इसका size का color आ गया झाल झाल